नमस्कार, Super Kitchen में आपका स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ पालक पनीर की सब्ज़ी। जी हाँ, वही पालक पनीर जिसे सुनकर सबके मुंह में पानी आ जाता है। तो चलिए हम बनाते हैं। ये देखिए, मैंने 300 ग्राम पालक लिया है और ये जो पतली डंडी है उसको हम यूज़ करेंगे, लेकिन अगर मोटी रहेगी तब उसको हम हटा देंगे। अब इसको हम बॉयल करेंगे। पानी गर्म हो गया है, इसी में हम इसको डाल देंगे। बस ये बहुत जल्दी से पक जाता है, बस पाँच से सात मिनट में ये पक जाता है। अब इसको हम ढक देंगे। ये देखिए कितना अच्छे से पक गया है और इसको गैस का फ्लेम मैंने ऑफ कर दिया है। अब इसको निकाल के बिल्कुल ठंडे पानी में इसको डाल देंगे। इससे कलर इसका बहुत बढ़िया रहेगा, डार्क नहीं होगा, बिल्कुल ग्रीन रहेगा। इस तरह से डाल के 10 मिनट बाद हम इसको निकाल लेंगे और फिर इसको हम पीस लेंगे। इस तरह से 10 मिनट हो गया है, इसको निकाल लीजिए। ये देखिए अच्छे से ये निकल गया है। अब इसको हम पीस लेंगे। अब कढ़ाई में मैंने तेल डाल दिया है, तेल गरम हो गया है, इसी में हम पालक को डाल देंगे। पालक मैंने बिल्कुल अच्छे से पीस लिया था। अब इसको हम इसी तरह चलाते हुए 15 से 20 मिनट इसको हम भूनेंगे, क्योंकि पालक जब अच्छे से नहीं भुनेगा तो टेस्ट नहीं आएगा। इसलिए 15 से 20 मिनट हमको मीडियम फ्लेम में इसको भूनते रहना है। और अच्छे से भूनने के लिए मैंने एक चम्मच और घी डाल दिया है। घी डालने से और अच्छे से भुन जाएगा, अगर कम रहेगा तो अच्छे से नहीं भुनेगा। आप इसे ज़रूर ध्यान दीजिएगा। इस तरह से चलाते हुए हमको भूनना है। ये देखिए चिपक रहा है। बस ये 20 मिनट मैंने इसको भून लिया था। अब इसको हम निकाल लेंगे। अब मसाले में एक प्याज और एक इंच अदरक का टुकड़ा, एक टमाटर और 2-3 हरी इलायची और 15-20 काली मिर्च और 7-8 लहसुन है। अब तेल गरम हो गया है, इसी में आधा चम्मच जीरा डाल दिए हैं। और इसी में हम डाल देंगे लहसुन को और इसी में अदरक को मैंने डाल दिया है। इस समय हमको लो फ्लेम करना है, इस तरह से चला लीजिए और फिर इसी में हम प्याज को भी डाल देंगे। बस कलर चेंज होने तक इसी तरह हम चल-, तलते जाएंगे। और इसी में काली मिर्च को भी डाल दिए हैं। काली मिर्च इसमें पालक में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। बस इस तरह से चला लीजिए और इसी में डाल देंगे ये छोटी इलायची को मैंने छील लिया था, इसे खुशबू बहुत बढ़िया आएगी। और फिर इसी में हम डाल देंगे एक टमाटर को मैंने काट लिया था। बस टमाटर का इसलिए डाला जाता है, पकाया जाता है, क्योंकि ये ग्रेवी में बहुत अच्छा कलर देता है। इसको सॉफ्ट कर लेंगे, इस तरह से चलाते जाएंगे। ये देखिए सॉफ्ट हो गया है। बस इसको साइड में कर लीजिए और सारा तेल जब निकल जाएगा तब इसको हम निकाल लेंगे और पीस लेंगे। ये देखिए मैंने पीस लिया था और जो बचा हुआ तेल था उसी में इसको हम भूनेंगे फिर से।
ये देखिए, इस तरह से भूनते जाएँगे और इसी में डाल देंगे एक चम्मच से थोड़ा कम धनिया पाउडर और आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। इसको चला लेंगे अच्छे से। मीडियम फ्लेम में हमको भूनना है। बस इसी में डाल देंगे आधा चम्मच गरम मसाला। बस ज़्यादा मसाला नहीं यूज़ करना है। बस हम भून लेंगे इसको। जब तेल छोड़ने लगेगा और चिपकने लगेगा तो हमारे मसाले रेडी हो जाएँगे। ये देखिए, चिपक भी रहा है, तेल भी छोड़ने लगा है। बस इसी समय हम गर्म पानी डाल देंगे, ठंडा नहीं डालना है। ठंडा डालने से टेस्ट कम हो जाता है, इस तरह इसलिए इसमें गर्म पानी ही आप डालिए। अब इसी में हम जो पालक मैंने भुना था उसको डाल देंगे। ये देखिए, इसको अच्छे से मिला लेंगे। ये भी ठीक है, इसी में हम थोड़ा और पानी डाल देंगे। ये देखिए, इतना हमको पानी डालना है क्योंकि अभी हमको पकाना है। अब इसी में डाल देंगे आधा चम्मच नमक। नमक अपने हिसाब से डालिएगा। बस इसको हम पाँच मिनट के लिए इसको पका लेंगे। पाँच मिनट हो गया, हम देख लेते हैं। ये देखिए, ग्रेवी बिल्कुल गाढ़ी हो गई है और टेस्टी भी लग रही है। बस इसी समय हम डाल देंगे पनीर को। आप पनीर अपने हिसाब से लीजिएगा, मैंने ज़्यादा नहीं डाला है। बस इसको चला लेंगे और इसी में हम डाल देंगे क्रीम को। अगर आपके पास क्रीम नहीं है तो दूध के ऊपर जो मलाई रहती है उसको आप डाल दीजिए, उससे भी बहुत बढ़िया टेस्ट आता है। ये देखिए, मैंने डाल दिया है।
अब इसी में हम बटर डाल देंगे। पालक पनीर में बटर बहुत ज़रूरी होता है, इसलिए आप इसे ज़रूर डालिएगा, इससे टेस्ट बहुत बढ़िया आता है। ये देखिए, इसको अच्छे से मिला लीजिए। बस हमारा पालक पनीर तैयार हो गया है। अब इसको आप निकाल लीजिए। ये देखिए, आप कोई भी पराठा या पूड़ी रोटी सब के साथ आप सर्व कर सकती हैं। ये सब के साथ बहुत अच्छा लगता है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.